कर्मों का हिसाब। महाभारत की एक कथा है, जब लड़ाई खत्म हो गई और शांति हो गई, तब एक रोज धृतराष्ट्र ने कृष्ण जी से पूछा कि मैंने अपनी याद में ऐसा कोई पाप नहीं किया कि जिसकी सजा ऐसी कड़ी जो जैसी मुझे मिली है। मैं अंधा हुआ और मेरे सौ पुत्र मारे गए। तब श्री कृष्ण जी ने जवाब दिया कि ऐसी सजा का कारण मैं आपको अभी बतलाता हूँ। और उन्होंने धृतराष्ट्र के सर पर हाथ रखा। कुछ देर बाद हाथ हटा लिया और उनसे पूछा कि तुमको क्या मालूम हुआ? धृतराष्ट्र ने जवाब दिया कि मुझको एक पिछले जन्म, मनुष्य जन्म के कुछ कर्मों की याद आ गई, परंतु उन कर्मों में कोई कर्म ऐसा मालूम नहीं हुआ जिसकी ऐसी कड़ी सजा हो। तब श्री कृष्ण ने दोबारा उनके सिर पर हाथ रखा और थोड़ी देर बाद फिर उन, उन्होंने हटा लिया और पूछा कि अब क्या मालूम हुआ? उन्होंने जवाब दिया कि अब एक और पिछले मनुष्य जन्म के कर्मों की याद हो आई, मगर उन कर्मों में भी कोई भी कर्म ऐसा मालूम नहीं हुआ। इसी तरह से श्री कृष्ण ने छह बार उनके सिर पे हाथ रखा और छह मनुष्य जन्म होने में कोई कर्म ऐसा ना निकला जो उनको ऐसे घोर दंड का अधिकारी बनाता। जब सातवीं बार उन श्री कृष्ण ने उनके सिर पर हाथ रखा, तब हाथ हटाने पर धृतराष्ट्र ने कहा कि इस सातवें जन्म में एक कर्म ऐसा मालूम होता है और उस कर्म के अनुसार उस जन्म में में मैं एक बहादुर आदमी था। एक बार की बात है, मैं एक राजा की यहाँ नौकरी करने गया। राजा ने पूछा कि तुम क्या तनख्वाह लोगे? मैंने जवाब दिया कि मैं एक सहस्त्र रुपए महावर तनख्वाह लूँगा। राजा ने फिर पूछा, क्या काम करोगे? मैंने जवाब दिया, मैं वो काम करूँगा जो आज आपके यहाँ कोई ना कर सके। राजा ने मुझको उतनी ही तनख्वाह पर रख लिया। राजा ने कई काम सुपुर्द नहीं किया और यही कहा, तुम दरबार में हाजिरी दिया करो। कुछ वर्षों तक मैं तनख्वाह लेता रहा और दरबार में हाजिरी देता रहा। एक बार की बात है कि राजा बहुत बीमार हो गए। वेदों ने बहुत इलाज किया, मगर बीमारी बढ़ती गई, कोई फायदा नहीं हुआ और राजा मरने के करीब हो गया। वेदों ने कहा कि रोग, ये रोग असाध्य हो गया है, अब हमारा काबू नहीं है। तब मंत्री वगैरह ने किसी दूसरे देश के एक बहुत मशहूर वेद को बुलाया। उन्होंने राजा की नब्ज को देखा और सब हाल देखकर कहा कि ये मर्ज अच्छा हो सकता है, इसकी ऐसी एक ही दवा है, मगर उस दवा को मिलना बड़ा मुश्किल है। राजा ने कहा, आप बतलाइए तो, अगर मिल सकेगी तो मैं मंगवाऊंगा। वेद ने कहा कि अमुक देश में एक महाभयानक जंगल है, वहाँ बड़े बड़े खूंखार जानवर रहते हैं। उनमें एक जानवर ऐसी शक्ल का है और वो बहुत ही खूंखार है। वो जिंदा लाया जावे और यही मरवाया जाकर उसका कलेजा ताज़ा निकाल कर।
अगर निकाला जाएगा और अगर उसको घिसकर आपको पिलाया जावे तो आपका रोग दूर हो सकता है, परंतु कोई मनुष्य उसको ज़िंदा नहीं ला सकता। राजा ने अपने सब नौकरों से पूछा कि भाई तुम में से कोई इस काम को कर सकता है? सबने साफ़ इनकार कर दिया कि महाराज हमसे ये काम नहीं हो सकता है। तब राजा ने मुझसे कहा कि तुम इस बात को कहने पर नौकरी पे रखे गए थे कि जो काम कोई ना कर सकेगा मैं वो करूँगा। मैंने कहा, मैं निस्संदेह उस जानवर को ज़िंदा पकड़ कर लाऊँगा, मगर मुझको एक घोड़ा और एक ऊँट और चार आदमी दिए जावे। वे आदमी वो ऊँट ऊँट जंगल के बाहर मैं एक जगह खड़े कर रखूँगा और मैं अकेला घोड़े पर सवार होकर जंगल में जाऊँगा। चुनांचे राजा ने सब इंतज़ाम मेरे कहने के मुताबिक कर दिया और मैं आदमियों वो ऊँट वो घोड़ों पर सवार होकर रवाना हुआ। कुछ दिनों में उस जंगल में पहुँचा और ऊँट मैं आदमियों के बाहर छोड़कर मैं जंगल में दाखिल हुआ। कुछ ही दूर चलने पर वो जानवर दिखाई दिया और उसके सौ बच्चे थे जो इधर उधर घूम रहे थे। मैंने पहले तीरों से उन सब बच्चों को मार डाला और उसके बाद उस जानवर को बड़ी युक्ति से अंधा किया ताकि मुझ पर वह हमला न कर सके। फिर घोड़े से उतरकर उसे रस्सी से इस तरह बांधा कि घसीटने पे मर न जाए और घोड़े पर सवार होकर घसीटता हुआ जंगल के बाहर लाया और फिर आदमियों की मदद से ऊँट पर लदवा कर बाँध दिया। इस तरह मैं उनको ज़िंदा अपने राजा के पास लाया। राजा बहुत प्रसन्न हुआ और वेद ने उसको पेट फड़वाया और कलेजा निकलवा कर पानी में घिस के राजा को पिलाया। राजा का रोग जो दूर हो शुरू, दूर होना शुरू हो गया और थोड़े ही दिनों में राजा बिल्कुल अच्छे हो गए। ये सुनने पर कृष्ण जी ने धृतराष्ट्र से कहा कि उस राजा की जान बचाने के कारण तुम राजा हुए और तुमने उस जानवर के सौ बच्चों को मारा, इसलिए तुम्हारे सौ बच्चे मारे गए और तुमने उस जानवर को अंधा किया, इस कारण तुम अंधे हुए। तो दोस्तों, इस कहानी का यही सारांश हम हम निकालते हैं कि हर एक जन्म के प्रारब्ध कर्मों में पिछले के कुछ जन्मों के कर्म हमारे मनाकाश पर चित्रों के रूप में रहते हैं और जितने कर्म हमने पिछले आ, आ, पिछले जन्म में किए होते यानी कि हमने प्रारंभ में शामिल होते हैं उनके चित्र मनाकाश से मिटकर स्थूल शरीर में आते हैं। जैसा कि हस्त मस्तिष्क आदि अंगों की रेखाओं से
ज्ञात होता है।
अच्छे बुरे कर्मों का नतीजा अच्छे बुरे कर्म अनुसार हर एक को ज़रूर भोगना पड़ता है। फल के मिलने में चाहे देर हो मगर मिले बगैर नहीं रहता। दुष्ट लोगों को फलते फूलते देखकर दोस्तों हम लोग यही भ्रम हमें होता है कि ये इतना गलत काम कर रहे हैं फिर भी इतना सुखी क्यों है?
जब उनके और परंतु पूर्व जन्म के कुछ अच्छे कर्मों के कारण वो इस संसार में सुख भोगते मालूम होते हैं। जब उनको अच्छे कर्मों के बदले सुख मिल चुकेंगे, तब उनको अपने दुष्ट कर्मों के बदले दुख इसी जन्म में या मरने की अवस्था में या किसी दूसरे जन्म में भुगतने पड़ेंगे। वह उनके भुगत, भुगतान से कैसी, किसी तरह से बच नहीं सकते हैं। इस बात का हमें हाँ, हमेशा ध्यान रखना चाहिए।